ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम ना सित्र जोनो व्यो मा परोयत किमा वरिवह कुह कस्यत शरमनम भा किमा सित गहनम गवेरं तृष्टी से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहां किसने ढखा था उस पल को अगम अतल जल भी कहा था वा झाल झाल स्विष्टी का कौन है करता करता है वाह करता उन्से आकाश में रहता सलाह अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं बता नहीं बता नहीं है बता नहीं है बता यह महज एक इत्तफाख था कि मोहिंजो दरो और हरपा की खोज हो पाई इसमें कोई शक नहीं कि हिंदूस्तान में आज भी पुराने शहर और प्राचीन आलार जमी दोज हैं जब से ये पंक्तियां लिखी गई हैं सिंधू सब्वेता के और कई शहर और गाउं हमें मिले हैं सिंधू घाटी सब्वेता के नश्ट होने के साथ ही साथ शहरी तहजीब भी मानो लुप्त होने लगी पर तकरीबन सभी जगे क्रिशी परधान खेती हर बस्तियां विक्सित होने लगी आर ये लोग हिंदूस्तान में पाँच छे हजार या शायद इससे भी जादा बरस पहले आये होंगे कई सजीओं तक उत्तर पश्चिम के पहाडों से कबीले पे कबीले कुनबे पे कुनबे लहर पे लहर सैकरों बरस तक आते रहे होंगे शायद पहले उन्हें सिंधु घाटी तहजीब वालों ने और दूसरों ने भी रोका मगर फिर उस सैलाब को रोक पाना उनके लिए नमुम्किन हो गया क्या आप उन्हें पहाडी दर्नों से नीचे अंजान मैदानों में उतरते हुए नहीं देख पाते इसा से 2000 से 1000 साल पूर्व के दोरान उप महांग्रीब के सभी हिस्सों में विकसित ग्रामीन संस्कृती के कई प्रमान मिले है ग्रामीन खेती हर समाज पर पशुपालक योद्धाओं के आत्रमन से वैदिक संस्कृती का पहला विस्तार हुआ पराजित ग्रामीन समाज ने वैदिक योद्धाओं की भाषा अपनाई इस विशे पर भी अनेक मत हैं कि क्या वैदिक जंसमू मद्ध एशिया से भ्रमन करके सिंदू घाटी सभीता के पतन के समय भारत पहुँचे या वो भी सिंदू तहजीब के लोगों के साथ सिंदू घाटी की ओर आए लेकिन खेती बाड़ी और नागरी करन में उन्हें ज्यादा समय लगा तरह तसमूर कीजिए दूर से आए हमारे पुर्खे नदियों के किनारों पर पहुँचते हैं इस नजारे में उन्हें कितनी उमांग और खुशी से भर दिया होगा फिर क्या ताजुब जो इन्होंने इन नगियों के सामने सर जुकाया और अपनी मीठी जबान में इनकी प्रशंसा की हे जल हे उदल नीर है सुख स्रोत है हमें बल दो उर्जा दो बहान आनंद दो हिचल जैसी शिशु को माता धूर्थ पिलाती है वैसे ही हमें भी मंगल में रस दो हे जल हमें तुम रोख मुख कर हर्ष दो हम तुम्हें स्वीकार ले हमें वंश बुद्धी दो हे जल अभिलाशा तुम हो आउशधी तुम हो आरोग्य हो अगनी हो हमारे जीवन दाता हो हे जल तुम शांती हो शुख हो तुम अभिष्ट हो जल तुम हम पर बर्दो बर्दो दो शरो शाप रो पानी का पाप रो रच का मज का में हरो हमें शुख्धी का अम्रित दो मैं जल में हूँ जल के रस में हूँ जल में हूँ अगनी तुम जल में हो आ मुझे ते जो मैं कर दो हम यहीं पर डेरा डालेंगी मुझे याद है वरसों पहले हम यहीं अपने मवेशी चराने लाए साथ नद्यों वाल यह धरती तुम्हें अच्छी लगी सुटे जा हूँ तुम अब भी सोचते हो कि मैं तुम्हें बिना मतलब दर उदर लिये जा रहा तात आपके जित की वज़े से हम सब लोग यहां है परना कवीले वाले इस सियात्र की तकलीफ कहां बरदाश कर पाते हैं क्यों मैंने जो फैसला किया है उस पर यकीन करो बिना कोशिश किये कुछ नहीं मिलता पशु पालक धीमे धीमे नहीं फैलते बलकी तीर की तरह तेजी से बढ़ते हैं नई जगह पर बसने से पहले खोज यात्राएं होती हैं जिनमें चरागाहों की खोज के साथ साथ धन संपदा के अड़े भी खोजे जाते हैं और ये पशु पालक बाद में उन अड़ों को लूटते हैं और पशुओं को वसूली में हत्याते हैं वैदिक लोगों का फैलाओ इन सभी मिले जुले उद्देश्यों से ही हुआ होगा क्या हुआ तुम्हें ये मवेशी कहां से मिले हम अपने रास्ते पर जा रहेते सरदार वीज में असरों का एक गाउं पड़ा हमने उपर हमला किया और इन मवेश्यों पर कभजा कर लिया अच्छा हुआ अब हमारे पास अधिक पशु हो जाएंगे इन दो हम इन जानवरों करेंगे क्या हड़े और चमड़ी के धांचे बरतों हैं ये नहीं सुतेजा हमारे मवेश्यों की तुलना में इन मवेश्यों में यहां की गर्मी सैने की अधिक शक्ति है अब हम यहीं पड़ाव डालेंगे प्रियमेधा इन पश्चों के लिए बाड़े का प्रबंध करो अच्छा सरदार मवेश्यों और दासों में से हमें हिस्सा नहीं मिलेगा क्या इन दो वर्चा वतावली मत करो हमेशा कितर हर एक उसका हिस्सा मिलेगा वैदिक लोगों उनकी भाषाओं के आगमन और उनके विस्तार को एक गतीशील सांस्कृतिक संपर्ग के रूप में देखना चाहिए जो सदियों तक चलता रहा यह लकड़ी की पट्टी का माता है और यह उपर वाला काश्ट छड़ पिता दोनों मिलकर अगनी को जन्म देते हैं अब यही उचित समय है तुम इन सब के अर्थ समझ लो और अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करो अम भूर्व अश्वर अम क्रुनत्स पाजा प्रसतीम न प्रत्वीम यही राजेव अमवानि बेना वो सांस इस बात का प्रतीक है कि सूर्य अश्वर सूरज से अगनी लाया है अगनी जो नायक है सहायक है अगनी जो अजर है सदा सुन्दर है आओ हम उस अगनी को बुलाएं घर घर अगनी देव प्रजवलित होता है रात के अंधेरे दिन के उजाले में आराधना पाता है नहीं होता जिसके नियम का अपालन आओ हम उस अगनी को सजाएं अगनी इंडर सोमादी देवता रक्षक है सहायक हैं वे हमारे पोशक हैं तभी हम कभी नश्ट नहीं होंगे आओ हम अपने शक्त्रु को हराए आओ हम उस अगनी को बुलाए अब हर घर का ग्रेपती ग्रिपत्य अगनी और अपने पूर्वजों पित्रों के लिए दक्षिना मुंधेत्य अगनी लेने आएगा क्या हुआ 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 हु बापा माने मानु यजुदू के इसको पकाने इसको माना पकाने यजुदू हम यहां इसलिए कत्रत हुए हैं किमरत पश्यों के बदले में नए मवेश्यों के लिए क्या किया जाए? राजन, क्या सुतेजा मवेश्यों की खोज में नहीं गया? हाँ, लेकिन अभी तक वो लॉटा नहीं है. राजन, आपसे जो भी काम देते हैं, वो कोई भी काम ढंक से नहीं कर पाता. मैंने उसे कई पर समझा दाथ मैंने पश्चों को ढूंड लिया है मैंने मवेश्चों को खोज लिया है कहां? सुरा के पियले में बहुती सुंदर मवेश्चों का जुंड है प्रीमेदा पढ़ियों के बसी गायों का बारा वे लोग जोद्धा नहीं है मज़े में रहते हैं बस चीजे खरीदते और बेशते हैं उनके परशु बहुत ही सुन्दर है तात बहुत सुन्दर अगर ऐसा है तो फिर यह उन्हें खोने का वक्त नहीं है सूरज डूबने वाला है नहीं तात पड़ी लोग बहुत ही चालाक है उन्होंने अपने मविश्य कर दें तो शायद हमें गवए दे दें ठैरो राजन एक काम करें क्या यह दि हम सर्मा को भेजें सर्मा शुवान देवी है वो उसकी बात अवश्य मानेंगे हम सर्मा को भेज कर पशूंकी मांग करेंगे ठीक है पर तुम्हें उसके साथ जाना होगा अच्छा कल सोर्यास त अच्छे रहना पणिबस्ती की सारी बनावट समझ लेना हो सकता है हमें उन्से लड़ना पड़े अच्छा राजन अच्छा राजन अच्छा कान हो तुम परमा कहा से आई इतना बड़ा फासला कैसे पांकर आई रहा मैं बहती, रसा सरीता कैसे पार कर आई, मता कैसे आई मैं सर्मा, इंद्र की भेजी हुई दूती सुना है बहुत बड़ा गौधन है तुम्हारा उसी को देखने चली आई वो भी रात को, पार करके नदी की आकास छूती लेर को दर गई थी नदी हमसे, रादी उसने चली आई कौन है इंद्र ये जो स्वामी तुम्हारा, और कैसा स्वान बनकर घूमते हैं दूत जिसके, क्या उजाले से दहलता जी तुम्हारा अच्छा किया जो इंद्र ने तुम्हे आवेजा अगर वो खुदी यहां आते, तो मित्रता करते उनसे, स्वामी बनाते, समलता नहीं है गोधनम से, सौब देते, रात को आराम से सोते क्यों, ना समझ पणियों, इंद्र सबको समस्ता है, छल कपड जानता है, आकाश चूती शिखर की उचाईयां, पाताल सक पहुची हुई गहराईयां, रोप नहीं सकेंगी इंद्र को, आएगा पणियों, इंद्र तो आकर रहेगा, वो विनाशी, स्वयम अविनाशी, सुल आनेगा सभी को, सदा को, पैदा हुए हम पनी क्या सिर्फ सोने को, देखती है शस्त्रिया, कौंद तब पल भर इधर, दुश्मनों की लाश बिच्चाती हुदर, जाओ, जागर कैद अपने इंद्र से, चाहता है गोएं अगर, तो आना हुआ युद्ध करने इधर, मगर आना सभी जंच से विरा लेकर, क्योंकि यहां से वापस लाट कर नहीं जाना है, बड़ बड़ाती जीव के खातिर है बहुत एक्तीर, वीर का धक्का नहीं सह पाएगा, नीचता के कर्में डूबा हुआ ये शरीर, परवतों से सुरक्षत है ये कोश, अश्व हैं, गाएं ह गिरा है ये स्थान पढ़ियों से, करेगा एक पल में चून, बेकार में आईए तु यहां सर्मा, जा फिक्र में होगी तेरी मा, अरे रुक रे, सर्मा, ये अंधेरी रात, और तुम अखेली बालिका, नहीं लगता डर, फला होता यदि सोती वहां गर पर, मा के गले लगकर, दास तु सर्मा, दास का जीवन कहा अपना, यदि वो चाहे जियो तो जीना, अन्यथा मरना, नहीं तुम दुश्मन हमारी, नहीं दुश्मन हो, सुनो सर्मा, तुम हमारी हो, तुम हमारी बहन हो, तुमको यहीं रहना, अरे इतना बड़ा गोधन, इसमें भाग है तुम्हारा, हो जाए बठवारा, तुम्हारा भाग है सौंते तुमको स्विकार है सर्मा बहन? कौन भाई, बहन भी कौन, मुझको इस सम्मन नहीं स्विकार जानता है इंद्र, जाने अंगिरस, मैं जा रही उनी के पास भष्चे वैवार भी मुझको नहीं स्विकार, प्राणों से है अगर प्यार, तो भागो पणियों, भागो बर्वत के उसपार अब भुजारन, जर्स मत कर शब्द तु अपने यहाँ, जा, जाकर कह दे अपने स्वामियों से, इंद्र के अनुगामियों से हम न देंगे पच्छू ने, अपने कभी भी पच्छू ने क्या हुआ? उन्होंने पच्छू देनाज स्विकार कर दिया क्या? ठीक है, फिर हम लड़ेंगे कायट गाता है, इंद्र के लिए गाना मंत्रों से करता साधक, इंद्र की अर्चना अपनी पानी से करते हम, इंद्र की आराधना फू यही इंद्र का नेत्र है, सरवत्र देख पाता है वही किर्णों से नेग बिगलाता, चल गिराता है छोटी चपड या विकड युद्ध में, जिसे हम बुलाते वह इंद्र है शत्रू को हराने, वेजते मित्र को हम वही तो बच्रधारी इंद्र है इंद्र है सरवेश्वर्द, समर्थ है समर्थों में चपल वेग से गुस्ता है अपनों में जैसे बलशाली विशब, प्रिष्टि वेग से गुस्ता है गव्वों के जुन्दों में इंद्र तुम जिसानों के धन खान के, एक मेवस्वामी हो हम सब दिशाज्य सब के इंद्र को बुलाते हैं इंद्र तुम हमारे हो, हमारे ही रहो हम सबस्क्क जेट हम कौन है आफ praher कर झा ए व कुल को निसे निएłaटी सभ्यता के वे वो संबंड व्यापारी थे जिन्होंने शेहरों के उजड़ने के बाद भी जैसे तैसे व्यापार चलाए रखने की कोशिश की पनी शब्ड बनिया से पूर्व का शब्द है जो करी स्वयं संस्कृत शब्ड वनिक से निकला है और वनिक शब्ड का जन्म हुआ परी से जिसने अहिवद कर सब्सरिता बहाई जिसने वला सुर की बुपा में बंदगों में चुड़ाई जिसने में गोसी शिला के उदर में गाज की आग सजाई सच्जनो सुनो वही शत्रुहर हमारा इंद्र है सभी भुवनों को डला कर जिसने कमपित कर दिया है दास दल को रख भुपा में जिसने बंदी कर लिया है जीता है लक्ष जिसने शिकारिया जुआरी साथ सच्जनो सुनो वही विजे का हमारा इंद्र है जिसने चालिस साल पहाडों में चिपे शंबर को मारा और अहंकारी अधिदानव को सोते में संगारा जो लोक पर आरोहन करते रोहिन को प्रहारा सच्जनो सुनो वही पराक्रमी हमारा इंद्र है तुराचारियों को जो हजर से दुचलता है जो खमंडी वैरियों के गर्व को पुचलता है जिसका नाम सुन दस्यों का दिल दहलता है सच्जनो सुनो वही वीरवर हमारा इंद्र है क्या इंद्र वाके कोई मनुश्य था जो आरों का प्रमुख रहा होगा या फिर कोई कालपनिक चरित्य इरानियों में जर्टुष्टी सुधारों के बाद इंद्र को दैव या द्दानव माना जाने लगा इसी तरहे असोर और राक्षस शायद उस समय की अन्य प्रमुख भारतिय जातियों के सरदार या देवता रहे होंगे मुखे शत्रु वे रहे होंगे जिनके राजाओं या सरदारों के साथ युद्ध को इंद्र द्वारा दैत्यों के संघार के रूप में दर्शाया गया है इन दैत्यों में सबसे बड़ा संभर था जिसके पास बहुत से गड़ या पुर थे इंद्र इन पुरों को तोड़ने वाला पुरंदर है लेकिन ना तो इंद्र और ना ही उसके अनुयाईयों का कोई शहर बनाते या बसाते हुए या किसी शहर पर शासन करने का ही वर्नन मिलता है लेकिन एक हिंद आरेबस्ती ग्राम कहलाती थी जिसका अर्थ बात तक भी गाओं ही रहा जो एक रात भर के पड़ाओं के लिए भी इस्तिमाल किया जा सकता था गाएं आएं हमारे घर रहें रम जाएं हमें सुख दें ये संतानवती माताएं भोर में इंद्र देव के लिए पैदें गवों अपनी पछडों संग आओं को मलत्र रखाओं आओ को मलत्र खाओं अमल विमल जल पियो मदुल उच्च स्वर्मी रंभाओं उच्च स्वर्मी रंभाओं धेनुओं हमें दूधदों हमारे काया को कांती दो पुष्टी दो तुष्टी दो हम जीएं तुम्हारे आजीवन गुण गाएं गाएं हाएं हमारे घर रहें रम जाएं हमें सुख दें गाएं आएं हमारे घर रहें रम जाएं हमें सुख दें हमें सुख दें हमें सुख दें वैदिक कबीलों का मुख्यकार युद्ध था और तक्नीकी ग्यान ज्यादातार युद्ध के लिए रत अस्त्र शस्त्र और औजार के निर्मान तक सीमित था भूमी को बारी बारी से अलग लग दलों को सौपा जाता था और दल आपस में उसे तक्सीम करते खेती बारी उस समय तक इतनी अविक्सित थी कि जोती जा चुकी जमीन को एक ही फसल के बाद हर साल बदलना पड़ता था और फिर ये जमीन कुछ हरसे के बाद दुबारा इस्तिमाल में लाई जा सकती थी सरदारों को नियमित रूप से भेंट और उपहार दिये जाते थे बतार कर लोगों की सामुदाइक गती विधियों का केंद सभागर था जो कबीले की पंचायत के अलावा मर्दों के आराम और आमोद प्रमोद की जगे भी मानी जाती थी सभा का पसंद दीदा कार्य था जुआ अब तुम कहां जा रहे हो यहाँ बाद उमस है मैं जरा बाहर जाके स्वच छभाखा क्याता हूँ मैं सब जानती हूँ तुम कहां जा रहे हो तुम क्या समझते हो मुझे कुछ पता नहीं मत भूलो कि तुमने अपने पिता के सामने प्रतिग्या की थी मैंने कहा ना मैं सिर्फ देखकर आ रहा हूँ कि वो लो क्या कर रहे हैं मैं नहीं खेलूँगा बस पासे चलते देखकर, तुम अपने आपको रोक नहीं पाओगे, मज जाओ मैं पासे नहीं खिरूँगा, बताया न अन्त तो गत्वा तुम आई गए, सुतेजा कोई भी प्रतिज्या, कोई भी शपत, इससे बढ़कर नहीं है नहीं है सुतेजा, तुम ने तो कसम खाई थे एक बार, एक बार इंदुवर्चा, आज मुझे लग रहा है कि मेरा भागी मेरे साथ है लाओ पासे तो फिर लाओ आह, ये पासे, जंजावात में पेड से टपके, फलों से बने ये पासे पिसाथ पे गिरते, लुड़कते, सरकते फिसलते हिलते, करन फूल जैसे पासे सुख लुटाते है मुझ पर, जैने कैसे कैसे मूझ वद पर वद पर, उगी सोम की लटाका रजभी नहीं बहकाता उतना उससे भी ज़्यादा बहकाते, नशा जगाते ये रोजुआ खेलता है, उसकी सास भी तिरस्कार करती है काणों से प्यारी, पज़्णी भी उससे छोड़ जाती है माया मोहमम का दया के दय में उसके लिए खुपश्टी नहीं है बद गुड़ी गोड़ी है, रस्ते में भी नहीं बिख्ती है आसे की आप पटे ही दूजरे मकरते हैं, दुवारी की पत्मी का हाँ मादा, पिता, भाई, खोई नहीं सहाई, उड़ते यहीं कहते बाद नहीं जानने से उपनी गाओ, उसके बांद कर अपने हिर्दा नहीं जाओंगा नहीं जाओंगा फड़ पर मैं संकल्प करता हूं योही चले जाते हैं, मुझे छोड़ कर मेरे जुवारी मित्र त्योही पिछर जाता हूं अरे जाता हूं पीछे पीछे और सुनता हूं पांसों की बानी की आओ, आओ, मित्र कहां थे? दोड जाता हूं क्या जानों तुम मेरी उतावली जब आता हूं तुमारे पास जीत लूंगा सारी दुनिया यही होती है आंस उठाता हूं तुमें, कापता हूं, समलता हूं पासे खनकाता हूं, गिराता हूं, आओ, बासों विश्वास घाती तुम, उनके हो जाते हो तुम मेरे दुश्मनों के कैसे नीच हो तुम पद्नी जुआरी की विरह में जल नही है माताय जुआरे की भट्के बेटे की आँख में भुल नही है कर्द में डूबा जरा हूँ अधन की अपेशा में जुआरी आधी रात को जर्तावरों में इरादा चोरी देखता दुख्रे सजे घरों को फ्रियों को सुखी जो अपना घर सी अपनी आस्वा हाती दुखी जो खेलता है जुआरी अपनी को बुच्टा मन ही मन रोजा है सुबह ओ देही खेलता दुबारा दिन मर हो ओ पेता बेचारा चलो मुझे इस बाद जीतना है चलो घर वापस चलो सुतेजा मैंने तुम्हें आने के लिए मना किया था अब बच्चे नहीं हूँ मैं अपना भला भुरा बच्चे अच्छी तरह समस्ता हूं तुम जाप को देजा उसामाल के बोलो बच्ची बंदो तुम्हारे पिता है नहीं हमारे सरदार भी है चाप ना तुम्हें लज्जा आती और ना कर्तव्यों को ग्यान है पिता के शब्द कोई अर्थ नहीं रखते तुम्हारे लिए ओटः जाओ जब जाओ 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 झावाँ एवी हांड़ जाओ पूँदा मुषे तुम्हें टुम्हें दाओ तुम्हें टुम्हें अरुआ वरुन है पूछता मैं स्वयम से मैंने किया है पाप कौन सा पूछा मैंने विद्व जनों से कहते हैं वे एक स्वर में तुझ से निश्चे ही रुष्ट है वरुन यह कोप उसका वरुन है मैंने समझ बूझ कर नहीं किया पाप है कराया मुझसे मदिरा ने जुए ने क्रोध ने अज्ञान ने मन नहीं नता ने कभी बड़ा छोटे को धनी निर्धन को बलवान निर्बल को पाप की दिशा में ले जाता है आप कर्म नित्रा में भी कभी न रुकता कभी विनाश नहीं पाता है आती है आती है देखो उशा आती है आँख खोल कर देखे जग को ये बतलाती है सूरज की पहली ही उठकर नार नवेली सी सज़ज कर घनेती मिर को दूर हटाने जोती जलाती है वर्दो ऐसा हमने भै हो यूद करें तो सदा विजय हो प्राणों को छुकर के उशा तेज जगाती है धरा धान्य दो गोधन भी दो देह आयू के साधन भी दो किरणों से नहला कर उशा मन चंकाती है आती है आती है देखो उशा आती है आती है आती है देखो उशा आती है देखो उशा आती है प्राणों से आती है देखो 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 अगने आहुति का अन्नलो किर्थिमई देवप्रियस्तुतिलो हे मेधाविन हे जीवन रसदाई काई हमने जो मन भाई स्तुति वहलो हे अगने लोक में बंधु कौन है यग्य कौन है किसके आश्रित तुम कौन हो हे अगने लोक के तुमी बंधु हो तुमी सखा हो मित्रों में प्रिय मित्रों के तुमी मित्र हो हे अगने यजन करो तुम मित्रवरुन का हमारे लिए इंद्रादी देवता का यजन करो यजन करो विशाल यग्य का अपने महान घर का यजन करो एंदुमति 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 अरे पित्रों के पास जाने का वक्त आगया ओ पिता परम व्योम में अपने पित्रों से मिलो यम से मिलो पुन्य कर्म के इश्ट फल से मिलो पाब मुक्त होकर अपने घर लोटो नवगरिमा मैं तेजस्वी देह से मिलो हे यम अपने मार्ग दर्शक विहरक्षक चतुर्द्रक दोनों श्वानों को मृतक की रक्षा का आदेश दो मृतक का कल्यान करो मृतक को आरोग्य दो हे अगने इसके जन्म रहित अंश को अपने देज से तपाओ फैलाओ अपने को पवित्र ज्वालाओ जलाओ जलाओ हे जानकार अकने अपनी मंगल मैं मूर्ति से इसे बुन्यशील लोकों में ले जाओ पुन्यशील लोकों में ले जाओ पुन्यशील लोकों में ले जाओ जैसा के आप सभी को विदित है कि आज हम यहां एक बड़े ही उपचारिक कारी के लिए कत्रित हुए हैं हम सब अपने राजन वजबंधु के स्वर्गवास होने पर शोक संतप्त हैं वो हम सब के पिता समान थी वो अपने कुशल नेतृत में हम सब को इस साथ नदियों वाले देश में लाये थे वरना ब्रहमवर्त में हमारे बच पाने की कोई संभावना बाकी नहीं बची थी आज हम उन्हीं के उत्रादिकारी के चुनाव के लिए यहां इकठा हुए हैं आप मेंसे जो भी इस पद के लिए अपना नाम देना चाहे दे सकता है और उसके बाद आप जिससे भी उप्युक्त समझें उससे आप अपना राजन चुनें मुझे पहले ही दो अबिलाशुं के बारे में बता दिया गया है एक तो हमारे स्वर्गवासी राजन के पुत्र सुतेजा हैं और दूसरे इनके सहयोगी योधा प्रियमेधा इसके अत्रिक्ट कोई है? हाँ मैं भी चुनाव लड़ना चाहता हूँ तो तीसरा नाम भी है बहुत ही विनम्र इंदू वर्च्छा चुनकि मैं आप सब मैं उमर में बड़ा हूँ इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप सब मुझे पहले बोलनी की अनुमती दें हावश जैसा कि आप सब जानते हैं राजन वजबंधू मेरे बड़े भाई समान थे मैं बहुत छोटा था जब मेरे पिता का देहांत हुआ यह राजन वजबंधू ही थे जोने मुझे युद्ध कला और शिकार का पार्ट पढ़ाया मुझे आज भी वो दिन याद आते हैं जब हम अपने पुराने देश ब्रमवरत में कई कई दिनों इकत्नी शिकार पर जाय करते थे आज आप अपने नए राजन चुनने से पहले मैं चाओंगा कि आप एक बात को ध्यान में रखें कि मैं इस कभीरी के रक्षा मैं कभी पीछे नहीं रहा और ना ही दुश्मनों से वसूली में बस मुझे और कुछ नहीं कहना है बहुत ही अच्छा बोले तुम प्रियमिधा बहुत ही अच्छा और अब सुतेजा सज्जनों आप सभी हमारे कभीले के सम्मानित क्रहपती हैं जो आज यहां एकत्रत हुए हैं आप मुझे अच्छी तरह से जानते हैं मैं वजबंधू का जेष्ट पुत्र हूँ मेरे पिता एक महांतम राजा थे और इस कभीले के सरदार भी चुकि वे इस कभीले के सरदार थे इसलिए प्रिये बंधू से अधिक अधिकार इस पत्तन मेरा हैं बस मैं इतना ही कहूँगा और अब इंदू वर्चा मित्रो भायो और साथी योधाओ मैं ना तो पूरवजों की बात करूँगा और ना ही अपने युद्ध कौशल की परंतु आप सभी जानते हैं कि मैं हमेशा दुश्मनों से प्राप्त वसूली के बटवारे के लिए बोला हूँ यदि मुझे राजन बना दिया गया तो आपको पशुधन, घोड़ों, सोने और दासियों की कभी कमी नहीं होगी बस तो आप सभी ने तीनों प्रत्याशों को सुना अब आप जिससे भी उप्युक्त समझें उससे आप चुने प्रिय मेधा की पक्ष में जो जो हैं वो अपना हाथ उपर उठाएं एक, दो, ती, चाह, पाथ, ते, पाथ और सुतेजक के चाहने वाले भी अपना हाथ उपर उठाएं एक, दो, ती, चाह, पाथ और इस तरह इंदू वर्चा के चाहिते भी अपना हाथ उपर उठाएं एक, दो, ती तो हमारे नए राजन प्रिय मेधा हैं प्रभु तुम्हारी रक्षा करें, हम विर्धी पूर्वक अश्वुमेद येगे करके तुम्हारा राज अविशेक करेंगे, इंद्र तुम्हारी साहिता करें अश्वहे अंतरिक्ष के आदी जल में उदित हुए तुम्हारा जन्म भी महान तुम्हारे पंख जैसे बाज पक्षी के, गिरण भुजाए इरण के समान यम के दिये अश्व को प्रथमत्रिलो की, कृतने रथ में जोडा इंद्र ने सवारी की, गंधर वोने लगाम को पकडा देवताओं ने द्युतिमान सूर्य से अश्व को बनाया अश्व को बनाया अश्व हे तौड़ता रख तेरे पीछे चलता है मनुष्य उसके पीछे चली जा रही सुहागी ने पीछे बोधन उनके भी पीछे सकतारी तेरी मैज्वी की करे चाहना देवता करते चलते तेरी सराहना चला जा रहा अश्व बलशाली दिप्यमन में अपने जान धरता आता है बली के सल्पर अश्व का बंदू अजलाया जाता अनुदमन करता है सबसे पीछे कवियों ग्यानियों करदल गाता गाता जाओ अश्व तुन जाओ माता सिता के पास जाओ परमधाम पाओ आओ देवताओ कास्तवन हविर्धाता को धनसंपता दिलाओ अश्व वेद आरियों के दिल की पुकार थी जब वो भारत की जर्खे जमीन की ओर बढ़े पारिय सोच का सरचश्मा वही था जिसे एरान में अवेस्था पैदा हुआ फिर उन ख्यालों की तरक्की हिंदुस्तान में आकर हुई वेदों का तबसरा रबिंदर ना ठाकुर यूं करते है जीवन के अचरज और भै की तरफ एक जन समाज की भावनाओं का ये शायराना दस्तावेज है अपने सरल विश्वास से सबने प्रकृती की हर शक्ती में हर तत्व में देव रूप देखा पर ये विश्वास साहस और आनंद भरा था और उन्होंने रहस्य में तसवूर में जिन्दगी को एक दिलकशी दी लेकिन रिगवेद खुद सदियों की सोच और सभ्यता के विकास कसार है जिस दौरान सिंधु घाटी तहजीब और कई दूसरी तहजीब में फली फुनी इसलिए रिगवेद में ये जो अरपन है वो मुनासिब लगता है हे रित्विज, हे पूरवज, हे आध्यमारगानवेशी, वंदन है वह था हिरन्य गर्वश्रिष्टी से पहले विध्यमान वही तो सारे भूत जात का स्वामी महान जो है अस्दित्वमान धर्ती आसमान तारण कर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर जिसके बल परते जो मैं है अंबर पृध्वी हरी भरी सापित सिर स्वर्ग और सूरज बीस्तिर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर गर्व में अपने अगनी दारण कर पैदा कर व्यापाथा जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्रान बन कर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर स्वर्ग रचेता पूर्वज रक्षाकर सत्य धर्म पालक अतुल जल नियामक रक्षाकर स्वर्वण स्वर्वण